नमस्कार दोस्तों, laxminarayan परिवार की तरफ से आप सभी को अक्षय तृतीया और परशुराम जन्मोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आज है परशुराम जन्मोत्सव। कुछ लोग परशुराम जयंती बोलते हैं, कुछ लोग परशुराम जन्मोत्सव बोलते हैं। माना जाता है कि परशुराम जी जीवित हैं, चिरंजीवी हैं। तो जो लोग जीवित होते हैं उनका मनाते हैं जन्मोत्सव, और जिनकी मृत्यु हो जाती है, जो इस संसार को, इस लोक को छोड़कर श्री धाम जा चुके होते हैं, उनकी मनाई जाती है जयंती। तो परशुराम जन्मोत्सव आज हम सब लोग मना रहे हैं और इसी दिन हम जानेंगे भगवान परशुराम से जुड़ी कुछ बातों को। भगवान परशुराम भगवान विष्णु के दस अवतारों में से एक हैं। उनका जन्म ब्राह्मण कुल में हुआ था, जो वामन अवतार के बाद तथा श्री राम अवतार से पूर्व जन्मे थे। मान्यता है कि वे आज भी जीवित हैं तथा कलयुग के अंत तक वे जीवित रहेंगे। ऐसे ही उनके जीवन से जुड़े कुछ रोचक पहलुओं को आज हम जानेंगे। भगवान विष्णु का कोई भी ऐसा अवतार नहीं रहा जिसके रहते उन्होंने दूसरा अवतार ले लिया हो, अर्थात एक अवतार की समाप्ति के पश्चात ही वे दूसरा अवतार लेते हैं। किंतु जब से भगवान परशुराम ने उनके छठे अवतार के रूप में जन्म लिया है, तब से वे आज तक जीवित हैं। इस प्रकार भगवान विष्णु का यह एकमात्र अवतार है जिन्होंने अपने बाद के अवतारों के समय भी अपनी उपस्थिति दर्ज करवाई। एक बार भगवान परशुराम ने अपने पिता जमदग्नि के कहने पर अपनी मां रेणुका का मस्तक काटकर धड़ से अलग कर दिया। इस कथा के बारे में लगभग सभी को पता है। अपने पुत्र की कर्तव्य निष्ठा से प्रसन्न होकर उनके पिता ने उनसे वरदान मांगने को कहा था। परशुराम जी ने वरदान स्वरूप अपनी माता का जीवन पुनः मांग लिया था। इसके बाद उनकी माँ जीवित हो उठी थी। भगवान परशुराम के समय एक राजा थे जिनका नाम कार्तवीर्य अर्जुन था। उसकी हजार भुजाएं थी, इसलिए उसे सहस्त्रबाहु भी कहते थे। वह लंका के राजा रावण को भी परास्त कर चुका था, जिसके बाद उसकी प्रसिद्धि तीनों लोकों में व्याप्त हो चुकी थी। एक बार जब परशुराम अपने आश्रम से बाहर गए हुए थे, तब कार्तवीर्य अर्जुन ने उनके पिता के आश्रम पर हमला करके उनकी मुख्य गाय कामधेनु को चुरा लिया। जब परशुराम पुनः आश्रम लौटे और सब घटना का ज्ञान हुआ, तब उन्होंने सहस्त्रबाहु की सभी भुजाएं काटकर उसका वध कर दिया। सहस्त्रबाहु के वध के पश्चात उसका प्रायश्चित करने के लिए परशुराम तीर्थ यात्रा पर चले गए। पीछे से सहस्त्रबाहु के पुत्रों ने परशुराम के पिता जमदग्नि का वध कर दिया। जब परशुराम जी को इसका पता चला तो उन्होंने पृथ्वी को 21 बार क्षत्रिय विहीन कर दिया। राम अवतार के समय उनकी भगवान श्री राम से राजा जनक के दरबार में प्रथम बार भेंट हुई थी। तब उन्हें यह ज्ञान नहीं था कि श्री राम विष्णु जी के अवतार हैं या फिर लीला कह सकते हैं, इसलिए वे उन पर शिव धनुष तोड़ने के लिए क्रोध करने लगे। भरी सभा में भगवान परशुराम और श्री राम के छोटे भाई लक्ष्मण के बीच तीखा संवाद हुआ। इसके बाद श्री राम परशुराम को अपने विष्णु अवतार के रूप में दर्शन दिए। यह देखकर परशुराम का क्रोध शांत हो गया और वो वहां से चले गए। भगवान श्री कृष्ण के समय में भी उन्होंने महत्वपूर्ण योगदान दिया था। महाभारत का युद्ध लड़ने वाले तीन महान योद्धा उन्हीं के शिष्य थे। उन्होंने भीष्म पितामह, गुरु द्रोणाचार्य तथा दानवीर कर्ण को अस्त्र शस्त्र की विद्या में पारंगत किया था। बाद में इन तीनों ने महाभारत के युद्ध में कौरवों की ओर से महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। एक बार उनका अपने ही शिष्य भीष्म से भयंकर युद्ध हुआ, लेकिन इस युद्ध का कुछ भी परिणाम नहीं निकला था, क्योंकि परशुराम स्वयं भगवान थे। वह भीष्म को अपनी इच्छा के अनुसार मृत्यु मिलने का वरदान था। इसलिए कई दिनों तक भीषण युद्ध चलने के पश्चात स्वयं देवताओं ने दोनों के बीच के युद्ध को रुकवाया था। महाभारत के एक और मुख्य पात्र कर्ण ने परशुराम से झूठ बोलकर शिक्षा ग्रहण की थी। उसने स्वयं को ब्राह्मण बताकर शिक्षा ग्रहण की थी, जो कि असत्य था। जब भगवान परशुराम को इसका ज्ञान हुआ तब उन्होंने कर्ण को श्राप दिया था कि जब उसे अपनी विद्या की सबसे ज्यादा आवश्यकता होगी तभी वह उसे भूल जाएगा। इसी श्राप के कारण महाभारत के भीषण युद्ध में कर्ण का वध धनुर्धारी अनुर्जुन के हाथों हुआ। भगवान परशुराम के बचपन का नाम राम था, लेकिन एक बार उन्होंने भगवान शिव की कठोर तपस्या की थी। तब भगवान शिव ने उन्हें परशु नाम का एक अस्त्र दिया था, जो उन्हें बहुत प्रिय था। इसी के बाद से उनका नाम परशुराम हो गया। मान्यता है कि भगवान परशुराम कलयुग के अंत में फिर से आएंगे। उनका दायित्व भगवान विष्णु के अंतिम अवतार कल्कि को शिक्षा देने तथा अस्त्र शस्त्र चलाना सिखाना होगा। इस दायित्व को निभाने के पश्चात इस धरती से उनका उद्देश्य समाप्त हो जाएगा तथा वे पुनः श्री हरि में समा जाएंगे। जैसा कि कहा जाता है कि कलयुग चारों युगों में अंतिम युग होता है। फिर से वही क्रम दोहराया जाता है और वही अवतार लिए जाते हैं। तो कल्कि अवतार कलयुग में जन्म लेंगे, उसके बाद ये क्रम दोबारा से शुरू होगा, ऐसी मान्यता है।
तो कैसी लगी आपको ये जानकारी? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इसी तरह से और जानकारी अगर आप लेना चाहते हैं तो laxminarayan परिवार का हिस्सा ज़रूर बने। जय श्री हरि।